आज सुनिए डाॅ.कृष्णलता सिंह की लिखी हुई कहानी अंधेरे से उजाले की ओर। लखनऊ विश्वविद्यालय से एमए और पीएचडी डाॅ.कृष्णलता सिंह एक बेहद उम्दा लेखिका हैं। प्रस्तुत है उनकी कहानी मेरी जुबानी। मैं हूँ सीमा सिंह। 20 फरवरी को उस बटालियन की स्वर्ण जयंती के अवसर पर जैसलमेर में सेवानिवृत्त और सेवारत सैन्य अधिकारियों, जेसीओ साहबानों, जवानों और उनके परिवारों का महामिलन था। तीन दिन का बड़ा व्यस्त कार्यक्रम था। चौथा दिन अतिथियों की अपनी स्वेच्छा का दिन था। उनके मनोरंजन के लिए कई विकल्प थे। बस शाम को डेजर्ट नाइट के लिए सबको रिजॉर्ट पर पहुंचना था। पाँच बजे सब डेजर्ट स्प्रिंग रिजॉर्ट पहुंचे। चाय नाश्ते के बाद सब सैंड ड्यून्स पर जाकर सूर्यास्त देखने का कार्यक्रम था। ऊँट की सवारी करते ही राधिका को याद आया। एक बार उसने जनरल यगेंद्र से मजाक में कहा था, यगेंद्र, मैंने हाथी, घोड़ा, खच्चर, इक्का, तांगा, बैलगाड़ी, बुग्गी, रिक्शा, बस, रेल, हवाई जहाज, हेलीकॉप्टर, पानी का जहाज आदि सबकी सवारी कर ली, पर ऊँट की नहीं की। तब यगेंद्र ने कहा था, ऊँट की सवारी के लिए तो तुम्हें राजस्थान चलना पड़ेगा, जहाँ तुम जाना नहीं चाहती हो। राधिका ने तब तड़प कर कहा था, मरते दम तक राजस्थान में कदम नहीं रखूंगी। जनरल ने उसे समझाते हुए कहा था, उस हादसे का बोझ कब तक अपने सीने पर ढोती रहोगी? जो गुजर गया उसे गुजर जाने दो। किंचित रोष के साथ उसने पलटवार किया था, यगेंद्र, हादसा गुजर कर भी नहीं गुजरता, वहीं ठहरा रहता है। बात को टालने के लिए जनरल यगेंद्र ने कहा, अतीत नहीं वर्तमान को देखो, बाकी तुम्हारी मर्जी। राधिका का रिश्ता घाव कभी सूखा नहीं था। उसका स्वर्ण जयंती में भी जाने का कोई इरादा नहीं था। वो तो मिसेस जेपी ने बहुत जोर दिया, राधिका, क्या सुन रही हूँ कि तुम जैसलमेर नहीं आ रही हो? कमाल है। यूके से कर्नल शेखावत, कनाडा से धालीवाल, अमेरिका से ब्रिगेडियर वर्मा, ब्रिगेडियर प्रसाद आदि सपरिवार इतनी दूर से अपना समय और पैसा खर्च करके हम सबसे मिलने आ रहे हैं और तुम दिल्ली से नहीं आ रही हो। गलत बात। मैं कुछ नहीं जानती, बस तुम आ रही हो। दूसरी तरफ जनरल यगेंद्र का भी उस पर भावनात्मक दबाव पड़ा। राधिका, मैंने इस बटालियन को कमांड करते समय इसकी सिल्वर जुबली सेलिब्रेट की थी। तब सबसे वायदा किया था, जिंदा रहा तो गोल्डन जुबली में ज़रूर मिलेंगे। मैं ये अवसर गंवाना नहीं चाहता हूँ, पर तुम्हारे बिना अकेले जाना भी नहीं चाहता हूँ। राधिका ने दुखी होकर कहा, पर बीच में जोधपुर?
बीच में ही रोककर उसके कंधे थपथपाते हुए यगेंद्र ने कहा था, डियर राधिका, हम सीधे जैसलमेर फ्लाइट से जाएंगे। बड़े दर्द के साथ उसने हामी भरी थी। यगेंद्र ने अपनी खुशी का इजहार एक फ्लाइंग किस उसकी तरफ उछाल कर किया था। वो मन ही मन मुस्कुरा पड़ी थी। ढलती शाम में मस्त बसंती हवा चल रही थी। ऊँटों और ऊँट गाड़ियों का काफिला सैंड ड्यून की तरफ चल पड़ा। रेत के समुद्र में समाई नीरवता ऊँटों के गले में बंधी घंटियों की रुनझुन से मुखरित और बीच बीच में हिचकोले खाते हुए हंसी के आवरण में लिपटी हुई डर की चीखों से गुंजायमान थी। वनस्पति विहीन मरुस्थल में जहाँ तक नजर गई, रेत के छोटे बड़े ऊंचे नीचे टिब्बे नजर आए। सोने सी रेत के महासागर में हवा के बहाव ने लहरों का जाल बिछा दिया था। दूर कहीं ऊँटों और इंसान के पग चिन्ह भी दिखाई दिए। सबसे ऊंचे टिब्बे पर कुर्सियां कतार से सजी हुई थीं। दो टिब्बों के बीच समतल जगह पर ऊँटों के साथ उनके चालक विश्राम करने लगे। सूर्यदेव का संध्या सुंदरी से विदा लेने की बेला आ गई। सब चौकन्ने होकर बैठ गए। सूर्य अपनी संपूर्ण किरणों का जाल खींचकर एक लाल बिंब में पूंजीभूत हो गया। लाल बिंब धीरे धीरे आगे बढ़ने लगा। उसकी रक्तिम आभा चारों ओर फैलने लगी। सुरमई बादलों के साथ मिलकर एक नए आलोक संसार की सृष्टि होने लगी। दृष्टि पथ पर आने वाले आखिरी टिब्बे पर पहुंचकर वो धीरे धीरे नीचे सरकने लगा। दिन भर साथ देने वाली किरणों का साथ छूट रहा था। रक्ताभा पीताभा में परिवर्तित होने लगी। पलक झपकते ही सूर्य टिब्बे के पीछे छिप गया। आकाश में लालिमा और धुंधलके की लुका छिपी चलने लगी। इसी बीच न जाने कहाँ से काले बादलों के झुंड आकाश में छा गए। ऊंट चालक तैयार होकर आवाज़ देने लगे, साहब जी जल्दी पधारो, घटा छा गई है। सब जल्दी जल्दी ऊँटों की तरफ प्रस्थान करने लगे। हल्की पानी की फुहारें डालकर बादल हवा के साथ उड़ गए। सब जल्दी से जल्दी रिजॉर्ट से सटे टेंट विलेज में पहुंचना चाहते थे, जिसमें आज रैन बसेरा था। अचानक मौसम के मिजाज बदलने से डेजर्ट नाइट के लिए डर लगने लगा, कहीं प्रोग्राम कैंसिल ना हो जाए। निर्दिष्ट टेंट के सामने जनरल यगेंद्र का सहायक रघुपति उनकी प्रतीक्षा में खड़ा था। टेंट राजस्थानी शान शौकत से सजा पांच सितारा होटल का सूट जैसा था। मौसम की वजह से निर्धारित समय से एक घंटा विलंब से सब राजस्थानी सांस्कृतिक कार्यक्रम देखने के लिए रिजॉर्ट की छत पर पहुंचे। सीढ़ियां चढ़ते हुए राधिका ने मोहित क्वीन नाइट के बड़े बड़े पोस्टर देखे। मोहित नाम से कुछ बेचैन हो गई। ऊपर खुला परिसर था। आसमान में त्रयोदशी का चांद निकल आया था। वसंती बयार किंचित आर्द्रता अपने में घोले धीरे धीरे डोल रही थी। दाईं तरफ अर्धचंद्राकार खुला स्टेज था।
सामने थोड़ी जगह छोड़कर सिटिंग अरेंजमेंट था। बाईं तरफ डिनर का इंतज़ाम था। राधिका और जनरल यगेंद्र सामने ही जनरल शर्मा दंपति के साथ बैठ गए। ड्रिंक्स और स्नैक्स सर्व होने लगे। राधिका को थोड़ी ठंड महसूस हुई। उसने चाय मांगी। थोड़ी देर में विश्व मोहिनी का रूप धारण किए मोहित क्वीन ने स्टेज पर आकर कार्यक्रम का आगाज़ किया। खमा गनी, शुभ संध्या and good evening ladies and gentleman. खनकदार आवाज़ पूरे परिवेश में गूंज उठी। ट्रूप के साथियों का परिचय देने के साथ पधारो म्हारे देश, रंगीलो राजस्थान आदि से कार्यक्रम का शुभारंभ हुआ। मोहित क्वीन में गजब की फुर्ती और लचक थी। नृत्य की भावभंगिमा व अंग संचालन लास्यपूर्ण और सम्मोहक थे। राजस्थानी लोक नृत्य व संगीत के साथ दिल दहलाने वाले आग और तलवार के करतब दिखाकर सबको चमत्कृत कर दिया। फिर अरिजीत सिंह के रोमांटिक गानों को खामोशियों और है इजाज़त तू भी कर ले मोहब्बत पर दिल छू लेने वाला नृत्य किया। राधिका अभी तक उसे लड़की ही समझ रही थी, तभी वो धमाल मचाने के लिए अफसरों को नाम से आमंत्रित करने लगी। लिस्ट उसके हाथ में थी। उसने जनरल शर्मा का नाम पुकारा। शर्मा दंपति के ग्रेसफुल डांस की राधिका सदैव से प्रशंसक रही थी। वो तल्लीन होकर उन्हें थिरकते देखती रही। तभी जनरल यगेंद्र का नाम उसने पुकारा। वो उठे नहीं तो मोहित क्वीन स्वयं आकर एक हाथ से राधिका और दूसरे से यगेंद्र को खींचकर स्टेज पर ले आई। उसके हाथ के स्पर्श से राधिका को जोर का करंट लगा। वो गिरते गिरते बची। मन में बवंडर सा उठा। सॉरी, मैं इतनी तेज धुन पर डांस नहीं कर पाऊंगी। एक्सक्यूज़ मी कहकर वो लौटने लगी। नो मैम, प्लीज़। पता नहीं उसकी आंखों में क्या देखकर उनके कदम वहीं रुक गए। कुछ ही पल में स्लो गाना, तुम जो मिल गए हो जहां मिल गया है, गूंज उठा। मोहित क्वीन अपनी मर्जी से उसे घुमाती रही। राधिका मोहाविश सी उसके इशारे पर नाचती रही। बड़े ही रोमांटिक अंदाज में मोहित क्वीन ने अपने एक हाथ से उसे थाम लिया और उस पर झुक गई। लोगों ने सीटियां मारी, वंस मोर वंस मोर का शोर गूंज उठा। वो झेप कर अपनी सीट पर आकर बैठ गई। धीरे धीरे सभी यंग अफसर, लेडीज़ और बच्चे मोहित क्वीन के साथ स्टेज पर धमाल मचाते रहे। शाम का मज़ा लेते रहे। डिनर का समय हो गया था। मोहित क्वीन ने उद्घोषणा की, आज का ये प्रोग्राम सैन्य अधिकारियों के सम्मान में हमारी तरफ से छोटी सी भेंट है। शुभ रात्रि, गुड नाइट कहकर वो अंधेरे में विलीन हो गई। राधिका अपने अंदर चलने वाले तूफान से निपट नहीं पा रही थी। हाथ पसीने से तर थे। पता नहीं किस मोहवश उसने डिनर में सिर्फ चावल और गट्टे की सब्जी खाई, जिससे उसे हाथ न धोना पड़े। रात भर करवटें बदलती रही। सुबह जल्दी ही उठ बैठी। हल्की हल्की ठंड लगी। शॉल ऊपर डालकर वो टेंट से बाहर निकली।
अनायास उसके कदम रिजॉर्ट की छत की तरफ बढ़ गए। पूरा रिसोर्ट नींद में अलसाया सा पड़ा था। मोहित क्वीन को वहाँ योगाभ्यास करते देख उसे आश्चर्य हुआ। उसे देखकर उसने कहा, गुड मॉर्निंग मैम। कांपते स्वर में उसने बोला, good morning Mohit queen. Mohit ने मुस्कुराते हुए कहा, मैम कल रात वाली आपकी साड़ी बहुत ब्यूटीफुल थी। Thanks, पर इतनी भीड़ में भी आपने मेरी साड़ी को नोटिस किया, कमाल है। उस जैसी साड़ी को अक्सर सपने में देखा करता हूँ। एक धुंधला सा बिंब उभरता है, जैसे कोई ट्यूलिप के फूलों को साड़ी पर पेंट कर रहा हो, फिर सपना खो जाता है। राधिका का कलेजा मुंह में आ गया। बौराया सा अतीत सामने खड़ा हो गया। लगभग 25 साल पहले बाड़मेर में उसने इस साड़ी को खुद पेंट किया था। पेंट कर रही थी तब उसका बेटा मम्मी निन्ना निन्ना कहता उसके गले में बाहें डालकर झूल गया था। हाथ हिल जाने से एक फूल खराब भी हो गया था। इस बात और मोहित नाम की समानता से उसके मन में उठने वाले सारे किंतु परंतु की शांति के लिए मोहित क्वीन की तलहटी में जाना बहुत ज़रूरी हो गया था। लेकिन अपने आप को संयमित करते हुए उसने कहा, कल आपके शानदार कार्यक्रम ने हम सबका दिल चुरा लिया। अगर आपके पास समय हो तो एक कप चाय साथ बैठकर पीते हैं। श्योर मैम, इधर आइए, यहाँ धूप देर से आती है, हल्की हल्की ठंड के एहसास में गर्म चाय का मज़ा ही कुछ और है। कहकर वो चाय का ऑर्डर देने चला गया। चाय का कप हाथ में थाम कर राधिका ने कहा, अगर बुरा ना लगे तो कुछ अपने बारे में बताओ। मैम, हम तो परिवार से अस्वीकृत, ममता से वंचित, समाज से तिरस्कृत, अंधेरों के पाले शापित जीव हैं। राधिका ने हार नहीं मानी। मैं ट्रांसजेंडर पर एक बुक लिख रही हूँ, संभवतः आपकी जानकारी से मुझे नई दृष्टि मिल जाए। अपने बचपन के बारे में कुछ बताओ। मोहित ने उदास स्वर में कहा, बचपन तो गुमनामी के अंधेरे में दफन है। कभी कभी सपने में ट्यूलिप वाली साड़ी दिख जाती है। एक लंबी ट्रेन जर्नी की धुंधली सी याद है। हमारे डिब्बे में फ़ोन लगा था, कारपेट बिछा था, पर बहुत सालों से वो सपना भी नहीं आया है। एक पल के लिए राधिका के आंखों के आगे अंधेरा सा छा गया। मुश्किल से उसने चाय का एक घूंट भरा। उसे याद आया बेंगलोर से वो लोग बाड़मेर स्पेशल मिलिट्री ट्रेन से आए थे। तब छोटे मोहित ने कहा था, ये छुक छुक बहुत अच्छी है, इसमें पर्दे हैं, फ़ोन है, घंटी बजाने पर आइसक्रीम भी आ जाती है। मम्मी हम हमेशा ही ऐसी छुक छुक से जाया करेंगे। राधिका का शक जैसे जैसे हकीकत में बदल रहा था। उत्तेजना से उसकी सांसें तेज चलने लगीं। किसी तरह खांसी के बहाने पल्लू को मुंह पर लगाकर अपने को नियंत्रित किया, फिर शांत होकर बोली, पेरेंट्स के बारे में?
मैम, जब बहुत छोटा था तब उनसे अलग हो गया था। पिताजी का नाम तो याद होगा? थोड़ी तुर्शी के साथ उसने कहा, उनका नाम क्यों याद रखता? बाबा का नाम याद है, जिन्होंने मुझे सर्दियों की रात में जोधपुर स्टेशन पर पापा पापा कहकर रोते हुए को पुचकारा था। रो नहीं बेटा, पापा यहीं कहीं होंगे, अभी आ जाएंगे। रात भर बाबा मुझे गोद में लिए मेरे पापा का इंतज़ार करते रहे। दूसरे दिन बाबा की समझ में आ गया कि मैं जानबूझकर त्यागा गया हूँ। मैं उनकी सामाजिक प्रतिष्ठा पर बदनुमा दाग था। निसंतान बाबा ने ही मुझे पाला। मोहित की आंखों में दर्द का हरहराता समुद्र देखकर उसने अपना हाथ उसके हाथ पर रख दिया। मन के रेगिस्तान में बहती आंधी थम गई। भ्रम और धुंध के बादल छटने लगे। मन ने मन को विश्वास दिलाया। यज्ञेंद्र ने उस दिन सब झूठ बोला था। अब उनके रचे नाटक पर से यवनिका गिर चुकी थी। एक एक दृश्य आंखों के सामने जैसे का तैसा खड़ा था। अचानक बाड़मेर से दिल्ली जाने का प्रोग्राम यज्ञेंद्र ने बना डाला था। ट्रेन जोधपुर में डेढ़ घंटे के करीब रुकती थी। जैसलमेर से आने वाली ट्रेन के कुछ डिब्बे दिल्ली के लिए इस ट्रेन में जुड़ते थे। मृणाल को स्टेशन पर देखकर राधिका आश्चर्यचकित रह गई थी। यज्ञेंद्र ने उसे नहीं बताया था कि मृणाल स्टेशन पर आएंगी। खैर, सुखद अनुभूति के साथ सबने डिब्बे के बाहर पड़ी बेंच पर बैठकर डिनर लिया था। हंसी मजाक के खूब ठहाके लगे थे। एकाएक यज्ञेंद्र ने कहा था, लगता है मोहित को नींद आ रही है, मैं इसे लेकर डिब्बे में जाता हूँ। सबको बाय बाय बोलकर वो डिब्बे के अंदर चले गए थे। ग्रीन सिग्नल होते ही राधिका भी ट्रेन में चढ़ गई। वहीं दरवाजे पर खड़ी होकर बातें करती रही। ट्रेन चलने पर कूपे में आई। मोहित और यज्ञेंद्र को वहाँ न देखकर थोड़ा असहज हुई, परंतु चिंतित नहीं। बाप बेटे दोनों साथ हैं, कोई मिल गया होगा। ट्रेन ने स्पीड पकड़ ली। पंद्रह मिनट बाद एक हाथ में जोधपुरी कचौड़ियों का डिब्बा पकड़े हाँफते हुए यज्ञेंद्र कूपे में दाखिल हुए। उनको अकेला देखकर राधिका चीख पड़ी, मोहित कहाँ है? अनजान बनते हुए यज्ञेंद्र ने कहा, मोहित को यहीं सुलाकर मैं कचौड़ियाँ लेने चला गया था। मम्मी को बहुत पसंद है। लौटा तो ट्रेन चल पड़ी, किसी तरह पिछले डिब्बे में चढ़ पाया। राधिका के तो प्राण सूख गए। रोते हुए बोली, अब कहाँ उसे खोजूं? बताकर जाते या मृणाल से कह देते, उसका ड्राइवर ला देता। मासूम बनते हुए यज्ञेंद्र ने कहा था, खैर ये बात तो मेरे दिमाग में आई नहीं, घबराओ नहीं, यहीं कहीं चला गया होगा। उसने इंटरकनेक्टेड डिब्बे की एक एक बर्थ छान मारी। मोहित मोहित चिल्लाती हुई पागलों की तरह दौड़ती रही। मोहित किसी को नहीं मिला। राधिका का रो रो कर बुरा हाल था। मेड़ता रोड स्टेशन आने वाला था। यज्ञेंद्र ने कहा, तुम दिल्ली पहुंचो, मैं यहाँ उतरकर बस या टैक्सी से जोधपुर जाता हूँ। दिल्ली पहुंचकर सामान की परवाह न करके उसने पूरी ट्रेन छान मारी। अनाउंस भी करा दिया था, लेकिन उसके कलेजे का टुकड़ा नहीं मिला।
तीन दिन बाद यगेंद्र भी मुंह लटकाए लौट आए। एफआईआर दर्ज करा दी है। राधिका अतीत से बाहर निकली। यगेंद्र के झूठ और मक्कारी से उसका मन कसैला हो गया था। संवाद को आगे जारी रखते हुए उसने कहा, आपके बाबा की बात सच हो सकती है। सामाजिक मान सम्मान और प्रतिष्ठा के लिए लोग अपनी ममता का खून कर देते हैं। अच्छा, बचपन की कोई निशानी तो तुम्हारे पास होगी? उसने अपनी टी शर्ट से एक चेन निकालते हुए कहा, मैम, ये लॉकेट बचपन से मेरे गले में था। पहले काले धागे में था, अब मैंने चेन में डाल लिया है। लॉकेट देखकर वो सन्न रह गई। ये लॉकेट तो उसकी माँ ने मोहित के गले में उसके नामकरण के अवसर पर पहनाया था। कहा था, ये उज्जैन के महाकाल मंदिर से रक्षा कवच लाई हूँ। बर्फ की सिल्ली की तरह मन पिघला जा रहा था। कैसा गोल मटोल गोरा चिट्टा मासूम सा मोहित उसकी गोद में था। उसकी अधखुली नीली आंखें, स्वप्निल मुस्कान से खिलते होंठ, सब कुछ उसे ममत्व के सागर में आकंठ डुबो रहे थे। नारीत्व की पूर्णता की दमक उसके माथे पर थी, परंतु यगेंद्र का चेहरा मुरझाया हुआ था। उसने राधिका का स्वप्न तोड़ दिया। हमारा बेटा थर्ड जेंडर है। ऐसे बच्चों को किन्नर अपना हक समझकर छीन ले जाते हैं। वो डर से कितना सहम गई थी। खैर, छावनी एरिया में होने के कारण किन्नरों की टोली नाचने गाने के लिए नहीं आ सकती थी, इसलिए थोड़ा आश्वस्त थी। फिर भी पास पड़ोस, नाते रिश्तेदारों और इष्ट मित्रों से ये राज सात पर्दों में छिपा कर रखने का प्रण कर रखा था। मोहित क्वीन ही उसके जिगर का टुकड़ा है, इसमें उसे कोई संदेह नहीं रह गया था। व्यथित ममता उसे गले लगाना चाह रही थी, लेकिन अभी थोड़े धैर्य की आवश्यकता है। सोचकर बिल्कुल सामान्य बनने का दिखावा करते हुए पूछा, आगे का सफ़र कैसा रहा? निर्विकार भाव से उसने कहा, भिखारी अपनी थाली खुद नहीं परोस सकता, सो कोई शिकायत नहीं। बाबा लोक गायक और नर्तक थे, अपनी मंडली के साथ देश विदेश में कार्यक्रम करते थे, राष्ट्रपति कलाम साहब से सम्मानित थे। मैंने उनसे ही लोक नृत्य सीखा। बाबा के साथ ही एक बार बम्बई शो करने गया। वहीं श्यामक डाबर जी से मुलाकात हुई। मेरी परफॉर्मेंस उन्हें अच्छी लगी। कुछ दिन उनकी एकेडमी में वेस्टर्न डांस सीखने का मौका मिला। उनके साथ भी शो किए, देश विदेश घूमा। राधिका ने जिज्ञासावश पूछा, फिर राजस्थान वापस क्यों आ गए? बाबा की तबीयत खराब रहने लगी, उनके प्रति फर्ज खींच लाया। जोधपुर में मेरी डांस एकेडमी है, देश विदेश में खूब शो करता हूँ, खुश हूँ, संतुष्ट हूँ। कुछ क्षणों के लिए राधिका मोहित क्वीन को अपलक निहारती रही। धीरे धीरे मोहित का चेहरा एक शिशु में परिवर्तित हो गया।
नन्हे मोहित की बाल लीलाएं उसके सामने जीवंत हो उठीं। उसका अंगूठा चूसना, घुटनों के बल चलना, डगमगाते पग, चलते चलते गिर पड़ना, रोना, उसका दौड़कर गोद में उठाकर चूमना। धीरे धीरे बड़ा होता मोहित उसकी गोद में लेटना, मचलना, पीठ पर झूल जाना, और वही मोहित उसके सामने आज मोहित क्वीन बनकर बैठा था। मन में उठते विचारों की गुत्थी कैसे सुलझाए, यही सोचने लगी। तभी मोहित क्वीन ने टोका, मैम आपकी चाय तो ठंडी हो गई है, दूसरी मंगाता हूँ, कहकर उसने किसी को आवाज़ लगाई। एक सच वो और जानना चाहती थी, इसलिए चाय के लिए मना नहीं किया, लेकिन पूछने में संकोच लग रहा था, पर जानना जरूरी था। मोहित क्वीन, अगर आपको बुरा ना लगे तो सच सच बताना, आपके पिता ने आपको स्टेशन पर बेसहारा छोड़ दिया, इस बात को सोचकर पिता के प्रति घृणा नहीं हुई? कुछ सोचते हुए बोला, छोटा था, कुछ दिनों तक जिद करके रोता रहा, मम्मी पापा के पास जाना है। फिर बाबा माई के पास रहना मेरी मजबूरी बन गई। समय के साथ मम्मी पापा की यादें धुंधली पड़ गईं, बाबा और माई मेरे माँ बाप बन गए। बड़ा हुआ तो समझ में आया कि परिवार ने हमें क्यों त्यागा है। अब नफ़रत या गुस्से का कोई भाव नहीं है, सिर्फ सोचकर हंसी आती है समाज के दोगलेपन पर। मेरे पिता भी उसी दोगले समाज का हिस्सा हैं। आप खुद सोचिए, समाज एक तरफ अर्धनारीश्वर की पूजा करता है, गौड़ीय संप्रदाय तो चैतन्य महाप्रभु में राधा कृष्ण भाव को स्वीकार करता है, दूसरी तरफ हाड़ मांस के सांस लेते पुरुष के शरीर में स्त्री भाव को शापित, तिरस्कृत और त्याज्य बना दिया है। हमें पैदा होते ही छोड़ दिया जाता है, गली कूचों में ताली बजाकर नाच गाकर भीख मांगने और बधाइयाँ गाने के लिए तथा शरीफों की हवस मिटाने के लिए। संविधान की कोई धारा हम तक नहीं पहुंचती है। मैं भाग्यशाली था जो मुझे देवदूत मिल गया, वरना किसी सिग्नल चौराहे पर खड़ा आप लोगों की कारें थपथपा रहा होता। ये सुनकर राधिका का हृदय कांप उठा। बेचैन होकर पूछा, क्या आप भी अरावन को अपना आराध्य मानकर कूव गांव विवाह रचाने गए हो? नहीं मैम, मैं व्यर्थ की परंपराओं की भूल भुलैया में नहीं भटका हूँ। हमने अंधेरे से उजाले की ओर एक फाउंडेशन बनाया है, जिसमें मेरी जैसी कुछ सोच वाले किन्नर और प्रगतिशील विचार वाले सामान्य जन सम्मिलित हैं। हम किन्नरों की शिक्षा और सम्मानित जीवन यापन के लिए संघर्ष कर रहे हैं। अपने समाज को जगा रहा हूँ। राधिका ने खुशी जाहिर करते हुए कहा, सुना है अब सरकार भी इस तरफ ध्यान दे रही है। जी मैम, अंधेरे में कुछ किरणें चमकी हैं, लेकिन वो काफ़ी नहीं हैं। स्वर्ग तो अपने मरने पर मिलेगा। मैं अपनी आमदनी का पचास प्रतिशत अपने फाउंडेशन को दे देता हूँ, बाकी लोग भी सहयोग करते हैं। अभी पचास किन्नर बच्चे पढ़ रहे हैं। मैम, मैं दोहरी लड़ाई लड़ रहा हूँ, अपने समाज और आपके सम्मानित समाज दोनों से।
इससे गर्वित होकर राधिका उसे गले लगाकर शाबाशी देने के बहाने बोली, मुझे भी अपने फाउंडेशन से जोड़ लो। मोहित क्वीन ने कहा, मैम, हम तो चाहते हैं ज़्यादा से ज़्यादा पढ़े लिखे लोग हमारे फाउंडेशन से जुड़ें, हमारे समाज का मखौल ना उड़ाकर उनकी समस्याओं को समझें। मैं आपको अपना कार्ड दे दूंगा, उसमें आपको सब लिंक मिल जाएंगे। ठीक है, कहकर वो चली आई। यगेंद्र जग चुके थे। उसे देखते ही पूछा, कहाँ चली गई थी? राधिका की दबी पीड़ा और आक्रोश सुनामी की तरह फट पड़ा। यगेंद्र, आप झूठे हो। उस दिन दिसंबर की ठंडी रात में मोहित को स्टेशन के बाहर मरने के लिए आप छोड़ आए थे। इतने क्रूर और नृशंस आप कैसे हो गए? यगेंद्र ने अपनी रौबीली आवाज़ में डपट कर कहा, तमीज़ से बात करो, आसपास और भी लोग हैं, चुप रहना ही बेहतर होगा। पच्चीस सालों से चुप ही तो हूँ, गीले बुरादे की तरह सुलग रही हूँ। अंदर ही अंदर शक के दीमक ने मुझे खोखला कर दिया था। आप मेड़ता रोड स्टेशन पर दिखावे के लिए उतरे थे। आप तीन दिन दिल्ली में इन्फेंट्री हॉस्टल में रहे। मेस बिल मैंने देख लिया था। मेरी व्यथा पीड़ा को आप क्यों समझते? खिसिया कर जनरल यगेंद्र बोले, तुम औरतें अपनी सोच पर ताला जड़कर ममता के टिसुए बहाना जानती हो। कभी सोचा है कि अगर वो हमारे साथ होता तो मैं एक हिजड़े का बाप कहलाता? औरतों की तरह हाथ मटकाता, नाचता फिरता, हमारी नाक कटवाता। हम लोगों के व्यंग बाणों से कितना जलील होते, इसका अंदाज़ा है तुम्हें? और नेहा का रिश्ता, एक हिजड़े की बहन का हाथ कौन इज्जतदार पकड़ता? उसे लड़का बनाकर कब तक लोगों की आंखों में धूल झोंकती? इसलिए उसका जाना ही सही था। मैंने तो जन्म के समय ही उसको उसके समुदाय को सौंपने के लिए तुम्हें समझाया था, लेकिन तुम अड़ गई। आज राधिका कुछ भी सुनने को तैयार नहीं थी। बरसों का जमा गुबार मचल पड़ा। उसमें उस मासूम का क्या दोष था? आपने ईश्वरीय रचना का अपमान किया, फिर मेरी कोख पर अधिकार मेरा था, आपने उसे छीना, वो भी छल से। फिर मैं क्या करता? एक लंबा निश्वास लेकर राधिका ने कहा, हम अपने बेटे को पढ़ने लिखने का एक मौका दे सकते थे। अगर उसकी प्रवृत्ति नाचने गाने में होती तो हम उसे नृत्य की विधिवत शिक्षा दे सकते थे। वो भी भविष्य में उदय शंकर, गोपी कृष्ण बनकर सम्मानित जीवन जी सकता था। हार कर यगेंद्र ने कहा, तुम्हें कैसे समझाऊं? उसके बर्थ सर्टिफिकेट पर लगे थर्ड जेंडर के ठप्पे से हर स्कूल में मेरी खिल्ली उड़ती, ढिंढोरा पिट जाता, मेजर यगेंद्र बहादुर का बेटा हिजड़ा है, यह मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता था। कुछ सोचकर राधिका ने कहा, बुरा न मानना, नपुंसक मेरा बेटा नहीं था, नपुंसक आप थे जो समाज का सामना करने की हिम्मत नहीं जुटा सके। धिक्कार है आपकी बोनसाई सोच पर।
मेजर जनरल यगेंद्र बहादुर का पौरुष चोट खाए सांप की तरह फुंकार उठा। You stupid women, अब एक शब्द भी आगे बोला तो अनर्थ हो जाएगा। पर राधिका रुकी नहीं। जो अनर्थ आप कर चुके हैं उससे बड़ा अनर्थ अब अब क्या करेंगे? अब ज़्यादा से ज़्यादा आपकी नपुंसक सोच मेरे ऊपर हाथ उठाएगी या मुझे घर से बाहर निकाल देगी। जो करना चाहते हो कर लो, स्वतंत्र हो। इससे पहले कि राधिका अपनी बात पूरी करती, रघुपत ने आकर कहा, मैडम जी कोई आपसे मिलने आया है। बाहर मुस्कुराता हुआ मोहित खड़ा था। मैम आपको अपना कार्ड देने आया था, मोबाइल नंबर, ईमेल और वेबसाइट सब कुछ इसमें है। उसे लेते हुए राधिका ने कहा, एक मिनट रुको। वो अंदर गई। कुछ देर बाद लौटकर एक पैकेट उसे पकड़ाते हुए बोली, तुम्हारी अमानत, तुम्हारा बचपन, सपनों वाली साड़ी अब हकीकत में छूकर महसूस करना। मोहित क्वीन ने झुककर उसके पैर छुए। व्यथित ममता विवश हो गई। उसने उसके दोनों हाथ चूमकर कहा, बेटा अपने पिता को माफ़ कर देना। उसने भी राधिका के दोनों हाथों को सिर पर लगाकर कहा, माँ मैं अपने पिता का नाम भूला नहीं था, देखते ही पहचान गया था। चीत्कार करने को आतुर पीड़ा ने उसे गले से चिपटा लिया। बेटा वापस लौटा। पैर से ज़मीन खोदते हुए उसने कहा, माँ अब वापस लौटना असंभव है। अभी बाहर खड़ा था, पापा के शब्द कान में पड़े। पिता से अस्वीकृत, त्याज्य, समाज से तिरस्कृत हम शापित लोगों के लिए आपकी सम्मानित सभ्य दुनिया में कोई जगह नहीं है। अधीर ममता ने कहा, क्या माँ की स्वीकृति का कोई मोल नहीं है? अवरुद्ध गले से बोला, माँ आपकी स्वीकृति मेरे लिए अनमोल है, परंतु मेरे लौटने से आपका जीवन तिनका तिनका बिखर जाएगा। ना आपको खुशी मिलेगी और ना मेरा हासिल मुझे मिलेगा। हताश राधिका बोली, क्या मैं जीवन भर तुम्हारे लिए कलपती रहूँगी? उसका कंधा थपथपाता बोला, नहीं माँ, फ़ोन पर बात करेंगे, वीडियो कॉल करेंगे, बस दुआ कीजिएगा कि समाज का नज़रिया शापित किन्नरों के प्रति बदले। हमें सिर्फ गा बजाकर भीख मांगकर घृणित नारकीय जीवन जीने को विवश न होना पड़े। इंसान की तरह पढ़ लिख कर सम्मानित जीवन जीने का संवैधानिक, पारिवारिक और सामाजिक स्वीकृति मिले, जिससे हमारा किन्नर समाज अंधेरे से उजाले की तरफ बढ़े। ये कहकर वो चला गया। वो ठगी सी उसका जाना देखती रही। अभी आप सुन रहे थे डाॅ.कृष्णलता सिंह की लिखी हुई एक बेहद मार्मिक कहानी, अंधेरे से उजाले की ओर।
डाॅ.कृष्णलता सिंह जी की ये विशेषता है कि उनकी कहानियाँ जीवन से जुड़ी हुई होती हैं। उम्मीद है कहानी ने आपको भी ज़रूर व्यथित किया होगा। अपने विचार कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। अगर आपको मेरे चैनल का कंटेंट पसंद आता है, कहानियाँ आपको उम्दा और बेहतरीन लगती हैं, तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। कहानियाँ सुनें लेकिन चैनल सब्सक्राइब करके। आशा है आपको मेरा अनुरोध स्वीकार्य होगा। धन्यवाद।